Welcome all dear students, आप सभी का स्वागत है हमारी YouTube channel study with Siyol sir पे। तो दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। REET के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो REET के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। अगर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि हम आज डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर आपके syllabus के बारे में, साथ ही आपके एग्ज़ाम डेट के बारे में, साथ ही आपके एग्जामिनेशन फॉर्म कब से भरे जाएंगे, सारी चर्चा होने वाली है इस वीडियो में। तो दोस्तों, आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें। वीडियो शुरू करूं उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप जैसे कि देख रहे हैं इस गोलाकार में एक सब्सक्राइब का बटन बन रखा है, इस सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दीजिए। साथ ही इधर बेल आइकन का बटन है, इस पर प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हमारे जितने भी न्यू वीडियोस हैं आपको उसकी जानकारी मिल सके व अपडेट मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम चर्चा करते हैं हमारे राजस्थान के शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा के ट्वीट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, गोविंद सिंह डोटासरा ने ट्वीट किया है कि पारदर्शिता अच्छी गवर्नेंस का मूल आधार है और हमारी सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है। इसी उद्देश्य से गुरुवार 25 जून को शिक्षा विभाग से जुड़ी सभी भर्तियों का स्टेटस अपडेट आप सभी को अब भी के लाइव के माध्यम से साझा करूंगा, ताकि आपको सही जानकारी मिले और आपको कोई गुमराह नहीं कर पाए। तो सबसे पहले तो जो गोविंद सिंह डोटासरा हैं उन्होंने क्लियर कर दिया है कि वो शिक्षा से जुड़ी जितनी भी भर्तियां हैं उनके बारे में बताने वाले हैं कि उनका क्या स्टेटस है। तो दोस्तों, सबसे बड़ी भर्ती है जो REET की है, इकतीस हज़ार, जिसमें पद आपको पता है भरे जाने हैं। तो दोस्तों, कल जो हमारे राजस्थान के शिक्षा मंत्री हैं वो अपने ऑफिशियल पेज फेसबुक पे लाइव आने वाले हैं। तो अगर आप फेसबुक चलाते हैं तो वहाँ पे जुड़ के इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, वरना आप हमारे चैनल पे सीधा लाइव स्वांत इनका देख सकते हैं। दोस्तों, उसके बाद हम चर्चा करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये शिक्षा विभाग की तरफ से आ चुका अपडेट, आप जैसे कि देख रहे हैं कल 11 बजे जो है गोविंद सिंह डोटासरा लाइव आने वाले हैं। तो दोस्तों, आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं किन किन मुद्दों को लेके लाइव आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, जैसे कि ये पत्रिका की लेटेस्ट एंड न्यू न्यूज़ है कि आप देख सकते हैं कि गोविंद सिंह डोटासरा है वो किन मुद्दों को लेकर लाइव रहने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे प्रथम पॉइंट आप जैसे कि देख सकते हैं, प्रथम श्रेणी व्याख्याता पाँच हज़ार को मिलेगी नौकरी। व्याख्याता भर्ती 2018 का आयोजन विवादों के बीच तीन से 13 जनवरी 2020 को हुआ था। परीक्षा तिथियों को लेकर काफ़ी विवाद भी हुआ। इस दौरान शिक्षा मंत्री ने परीक्षा तय समय करने की घोषणा की थी। परीक्षा भी समय पर हो गई, लेकिन परिणाम कोरोना के फेर से उलझ गया। परिणाम जारी करने को लेकर लगातार बेरोजगारों की ओर से ज्ञापन दिए जा रहे थे। इसी महीने प्रदेश के 5000 बेरोजगारों को नौकरी का तोहफा मिलना तय है। जैसे कि दोस्तों, मैंने पहले मेरे वीडियो में आपको बताया है, कल राजस्थानी का जो रिजल्ट है वो आ चुका है। वहीं एक या दो दिन के अंदर जितने भी सब्जेक्ट हैं, उनके सब्जेक्ट वाइज जितने भी फॉर्म्स भरे थे आपने, जितने भी स्टूडेंट्स के फॉर्म भरे थे, उनके रिजल्ट्स आने वाले हैं। तो आप दोस्तों हमारे वीडियो पे बने रहिए, हमारे चैनल पे बने रहिए, क्योंकि जैसे जैसे सब्जेक्ट वाइज आपके रिजल्ट्स आएंगे हम आपको देते रहेंगे आपको जानकारी। दूसरा जो शिक्षा मंत्री का मुख्य उद्देश्य होगा वो रहेगा दोस्तों द्वितीय श्रेणी भर्ती 2018 के जरिए प्रदेश के 9000 से अधिक बेरोजगारों को नौकरी मिलनी है, लेकिन मामला न्यायालय में उलझा है। शिक्षा विभाग ने न्यायालय में मजबूत पैरवी के लिए तैयारी कर ली है। शिक्षा के सूत्रों की माने तो न्यायालय से हरी झंडी नहीं मिलने पर दूसरा रास्ता अपना सकते हैं। ऐसे में इन बेरोजगारों को भी इस महीने खुशी मिलने की आस है। तो दोस्तों, जो शिक्षा भर्ती 2018 है जो न्यायालय में उलझी पड़ी है, उसमें शिक्षा विभाग अपनी तरफ से मजबूत पैरवी करेगा और जितने भी बेरोजगार हैं उनको नौकरी दिलाने का प्रयास करेगा। और दोस्तों, प्रयास रहेगा कि जल्द से जल्द इस भर्ती को न्यायालय से बाहर निकाली जाए और जितने भी बेरोजगार हैं उनको रोजगार दिया जाए। दोस्तों, मुख्य इंपॉर्टेंट जो दोस्तों हमारी इस वीडियो के अंदर जो मंथन रहा है, हमारे वीडियो का जो मुख्य पॉइंट रहा है वो है REET. जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे तृतीय श्रेणी शिक्षक REET को लेकर मंथन पूरा। प्रदेश में इकतीस हजार पदों के लिए होने वाली REET के लिए मंथन लगभग पूरा हो गया है। अब शिक्षा विभाग की ओर से जल्द ही अंतिम बैठक बुलाकर REET की विज्ञप्ति को धरातल पर लाया जाएगा। इधर 30 जून को राजस्थान शिक्षा सॉरी राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की परीक्षा भी पूरी हो जाएगी। ऐसे में वह भी REET पर ज़्यादा फोकस कर सकेंगे। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि जितने भी बेरोजगार भाई हैं उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि कल आप जो गोविंद सिंह डोटासरा की फेसबुक पेज है उस पर ज़रूर लाइव जुड़िए। साथ ही दोस्तों, कल वो REET के बारे में क्या अपडेट रहने वाला है, REET का syllabus चेंज होगा कि नहीं होगा, REET का एप्लीकेशन फॉर्म कब से भरे जाने वाला है, REET की एग्जाम डेट क्या रहने वाली है, दोस्तों वो कल पूरा क्लियर हो जाएगा कल ग्यारह बजे। क्योंकि दोस्तों कल ग्यारह बजे हमारे राजस्थान के शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा फेसबुक के माध्यम से लाइव आकर जितनी भी शिक्षा विभाग से संबंधित जितनी भी वैकेंसीज हैं उन पर अपडेट व स्टेटस बताने वाले हैं। तो आप कल वहीं भी जुड़ सकते हैं उनके फेसबुक लाइव पेज पे। अगर नहीं जुड़ पाते हैं दोस्तों तो हम हमारे फेसबुक सॉरी यूट्यूब चैनल हमारा जो study with siyol sir है उस पर हम अपलोड करेंगे उनकी ताज़ा जानकारी, न्यू इन्फॉर्मेशन जितनी भी शिक्षा विभाग की हैं। तो आप दोस्तों वीडियो के लाइक कर दीजिए और साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितनी भी इन्फॉर्मेशन न्यू हमारे पास आएगी शिक्षा संबंधी, शिक्षा विभाग संबंधी, आपके वैकेंसी संबंधी, कोई रिजल्ट से संबंधी हम आपको देते रहेंगे।